हुआ हाई है गुदावरी किचन में आप सबका स्वागत है आज हम जिमीकन का सब्जी बनाने जा रहे हैं जो 36 गड़ का लोग पीए सब्जी है पहले हम जिमीकन को कि चोटे पीस में काट के उकर में वाल लिया है फिर छीला और फिर चोटे च्टे टुक्रे में काटे हैं इसको हम अब इसके लिए हम आठ लंबे-लंबे मिर्ची में कट किये हैं दो मेडियम साइज के प्याज काटे हैं दस बारा लसुन की करी है उसके चोटे-चोटे टुकड़ों में काट लिया है आठ टमाटर का चोटा-चोटा टुकड़ा में कर लिया है एक कटोरी दही है और धनिया पत्ता है इसको हम अभी डिप फ्राइ करते हैं कड़ाई रखा है इसमें हम फ्राइ करने के लिए उसके चीशाब से तेल डाला है अब ट्राइ करते हैं अब हमारा तेल गरम हो गया है इसमें हम एक एक ठोकर के चाहिए तरहीं को हम जाल कुट पलाट में हो प्राइ से तरहीं और खुट है अबक करते हैं देखो यह हमारा फ्राई हो गया है चारो प्रोकमस्त ब्राउन हो गया है उसको निकाल लेते हैं भी बचा हुआ को एक सब्सक्राइब डाले लिए पेशेंज रखना इसमें थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि यह वहां थाइम में थ्राई होता है इसलिए थोड़ा सब्सक्राइब रखने की जर्याद है हमारा यह प्राई हो गया है अब प्रेल में हम पहले तड़का डालते हैं करें बस्ता का थीक लशूम का मेज रख ताली हरा मीज रखें इसका प्राइब प्राइब तेल बचा था उसमें हम यूज कर रहे हैं यह सब तड़का लगाने के लिए अब हम प्याज डाल रहे हैं हल्का ब्राउन होने तक प्याज को तलेंगे अब हमारा प्याज ब्राउन हो गया है सबसे पहले हम मसाला डालते हैं मसाला में पहले लाल मिर्च पावडर एक चम्मच लाल मिर्च डाले हैं और यह पॉन चम्मच हल्दी पावडर एक चम्मच धन्या पावडर और एक चम्मच जीरा पावडर और आधा चम्मच गोल मिर्च पावडर और हम अब कते हुए टमाटा डालते हैं और इसमें नमर डालते हैं दो चम्मच नमर डालेंगे क्योंकि सब्जी ज्यादा है मद्यमाच में टाई करते हैं और धाग देते हैं जल्दी जादेगा हम अब टमाटा पक गया है देखो उतर आई पेल पोरने लग जाया है और तमाटा को भीडे से अच्छा से बखाना ताजी अच्छा से तरी है और वाड़ा होगा और त्वाद आए इसमें हम थोड़ी सी अब गरम मसाला एक चम्मच गरम मसाला डांगें तेटेगें और वापास है यह इसको प्राई किये में इसी को डाले गए क्वड़ा है मसाला में घीमिकन को डाल के फिर अच्छा से निदाल लिये हैं और हमें तरी वाला सब्जी बनाना है इसलिए इसमें हम एक ग्लाश पानी डालते हैं और थोड़ा सा पानी की जरुवात है कि एक ग्लाश पानी डाले कि एक ग्लाश पानी डाले कि इसमें ज्यादा की जबरत रहता है तो भी थोड़ा साप के लिए एक कटोरी दही डाल देते हैं कि इसमें टमाटार बहुत सारे डाले हैं तो भी खुजाता है तो हमें एक कटोरिय दही डाल में एक ख़व देगा दो इसको अब बॉल्ड होने देते हैं तीन मिनट के लिए इस सब्जी तयार है हमारा सब्जी अच्छे से तयार हो गया है पूरा मसाला और सब्जी अच्छे से बिंग गया है इसको हम पात मिनट में फुलाट में बॉइल किये थे दखो मस्त बन गया है तरी भी अच्छा बना है देखने में भी अच्छा लग रहा है और इसको हम बंत कर देते हैं और इसको हम खलक्स से दिग भॉल में डाल देते हैं हरी धन्या से हैं और तैयार है हमारी सब्जी खाने के लिए इसको हम चावाल ये रोटी किसी कुछाथ भी खा सकते हैं यह सब्जी कोई खास मौकर में बनाया जाता है और बनाते हैं 36 गड़ में क्योंकि ये इस वेशा सब्जी माना जाता है खाने में भी स्वाध है और ये सब्जी थोड़ा सा खुज लाता भी है इसलिए टमाटार भी जादा डालेंगे थोड़ा सा दही डाल देंगे अगर दही नहीं तो निवू का रज भी दो चम्माट डाल सकते हैं धन्यवाद